Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए केंद्रीय विद्यालय का क्लास थर्ड का ईवीएस का पीरियोडिक टेस्ट सेकंड का क्वेश्चन पेपर। इस वीडियो को आप यूटिलाइज कर सकते हो पीटी टू सेकंड एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। ये जो क्वेश्चन पेपर है ये आपका 40 मार्क्स का है, जिसमें आपको वन आवर थर्टी मिनट्स दिए जाएंगे आंसर राइटिंग के लिए, यानी 90 मिनट्स टोटल आप बोल सकते हो। जैसे ही आपको ये क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो सबसे पहले आपको अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी, जिसमें आप अपना नाम, roll number, class, section, date, day, ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देंगे। उसके बाद इस क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिलेगा कि जो क्वेश्चन पेपर है इसे थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट कॉम्पिटेंसी आपकी होगी ऑब्जर्वेशन एंड रिकॉर्डिंग की, सेकंड कॉम्पिटेंसी आपकी होगी आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन की, और थर्ड कॉम्पिटेंसी है आपकी डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स की। इन तीनों को कंबाइन करके ही आपका ये ईवीएस का क्वेश्चन पेपर तैयार किया गया है। एक बार वन बाय वन हम तीनों ही कॉम्पिटेंसी के जो क्वेश्चंस हैं इसे डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करता हूं मैं आपके लिए ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग से। तो जैसे ये फर्स्ट कॉम्पिटेंसी है जिसके अंदर आपको ये पिक्चर्स सबसे पहले डिस्प्ले किया जा रहा है और उसे आइडेंटिफाई करके नाम बताना है कि ये क्या दिखाई दे रहा है आपको। जैसे यहाँ मेंशन भी किया गया है कि observe the pictures and write their names in the blank. देखो यहाँ जो ब्लैंक स्पेस आपको गिवन है यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसे लिखेंगे। अब ये आप कुछ बच्चे कहेंगे कि सर यहाँ पे ये कलरफुल पिक्चर है नहीं, लेकिन देखो आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वह भी आपको ब्लैक एंड व्हाइट फॉर्म में ही मिलेगा। तो ये कैरेट आपको दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ कैरेट लिख सकते हैं अपने आंसर में। अब ये जो पिक्चर है आप लोगों ने जरूर खेला भी होगा इस गेम को, लूडो आपको दिखाई दे रहा है तो आप ये लूडो लिख सकते हो अपने आंसर के अंदर। यानी कि जो भी चीज़ आपको दिखाई दे रही है उसे अच्छे से पहचान करके ऑब्जर्व करके आप अपना आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट देखो ये इग्लू हाउस है, ठीक है। तो ये जो, जो ऐसा एरिया जहाँ पे बर्फ वगैरह पड़ते हैं तो वहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है, स्नो हाउस भी बोल सकते हो उसे, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे लिख सकते हो इसका नाम। उसके बाद ये क्रिकेटर हैं, जैसे कि हमारे इंडियन क्रिकेट टीम में खेलते हैं, ठीक है। इस क्रिकेटर का नाम आपको यहाँ लिखना है। थोड़ा ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है, थोड़ा पिक्चर देखने में प्रॉब्लम हो सकती है आपको, इसलिए मैंने एग्जैक्टली जो क्वेश्चन पेपर में वही पिक्चर यूज़ किया हुआ है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में भी इसी टाइप का पिक्चर आपको मिलेगा, तो कंफ्यूज ना हो, इसकी अच्छी प्रैक्टिस हो सके इसलिए मैंने लिया है। तो विराट कोहली आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, तो आप लोग क्या करोगे, विराट कोहली का नाम यहाँ पे अपने आंसर में लिख दोगे। आजकल वर्ल्ड कप भी चल रहा है तो आप लोग इस प्लेयर को तो अच्छे से जानते ही होगे। और कमेंट करके बताना मुझे कितने ऐसे बच्चे हैं जिनका ये फेवरेट प्लेयर है, ठीक है, तो वो अपना नाम मुझे कमेंट में लिख करके ज़रूर बताना। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट आपको पिक्चर, अ, जो शो किया जा रहा है क्रिकेट बैट का शो किया जा रहा है, तो आप बैट लिख सकते हो या फिर क्रिकेट बैट लिख सकते हो अपने आंसर के अंदर। ये टेलीफोन है और कौन सा टेलीफोन है, लैंडलाइन है, तो आप यहाँ पे इसके आंसर में लिख सकते हो लैंडलाइन टेलीफोन, ठीक है। तो ये भी आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास जो क्वेश्चन है, यहाँ पे एक पिक्चर आपको शो किया जा रहा है और क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि observe the given pictures and Give answer of following questions. जैसे ये पिक्चर आपको डिस्प्ले किया जा रहा है, इसे अच्छे से देखो और उसके बाद जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इनके आंसर करो। तो जैसे फर्स्ट पार्ट है, इसमें आपको बोला जा रहा है name the script given below. अब ये ये लुइस ब्रेल जिन्होंने ये स्क्रिप्ट को इन्वेंट किया था, ठीक है, तो उनके नाम पे ये स्क्रिप्ट है। क्या नाम है इसका? तो आप कह सकते हो कि ये बेल जो थे लुइस बेल, उसकी स्क्रिप्ट है, तो बेल स्क्रिप्ट है, तो आप अपने आंसर में फर्स्ट पार्ट में लिख सकते हो। सेकंड में आपको बोला जा रहा है राइट इट्स यूज। इसका यूज क्या होता है? जो लोग देख नहीं सकते हैं ना, जो ब्लाइंड लोग होते हैं, देख नहीं सकते हैं, तो वो रीड कैसे करें, उनकी रीडिंग के लिए इसे यूज किया जाता है। यानी कि ये लोग क्या करते हैं, इसे टच करके, ये जो आप यहाँ पे जो डॉट देख रहे हो, इन डॉट को टच करके थोड़ा सा ना उभरा हुआ होता है, थ्री डी शेप में होता है, उभरा हुआ होता है, इसे टच करते हैं और उसके बाद भाई पहचान लेते हैं क्या लिखा हुआ है और उस पर ये रीडिंग के लिए यूज़ कर लेते हैं। देखो आपने जो भैया वाली जो स्टोरी पढ़ी थी ना, ठीक है, तो वहाँ पर रवि भैया वाली स्टोरी, वहीं से ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका भी आंसर आप लिख सकते हो कि रीडिंग पर्पस के लिए इसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद जैसे आप इसे कंप्लीट करते हो तो नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर एट। एट्थ क्वेश्चन में आपको ये बोट दिया जा रहा है, बोट हाउस गिवन है और इस बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है फर्स्ट पार्ट के अंदर, what kind of house is given in the picture. तो आप लोगों ने जैसे इसे देखा ये क्या है, बोट हाउस है, तो आप अपने आंसर में यहाँ पे आप लिख सकते हो कि ये क्या है, बोट हाउस है। सेकंड में आपको बोला जा रहा है name a place where these are generally found. देखो हमारी कंट्री में जो केरला जो स्टेट है उसके अंदर ये बोट हाउस आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप अब उस स्टेट का नाम लिख सकते हो। सिर्फ केरला में नहीं बल्कि ऐसे जो स्टेट्स हैं जहाँ पे भी रिवर वगैरह है और रिवर के आसपास लोग रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आप बता सकते हो। जैसे कश्मीर वगैरह में भी आपको डल लेक में भी ये देखने को मिल जाएगा, तो आप कश्मीर या फिर डल लेक लिख सकते हो अपने आंसर में, वो भी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो इस तरह से आप एट्थ क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये जो हेडिंग है आपके लिए, अब आपकी सेकंड कॉम्पिटेंसी स्टार्ट हो रही है, यानी कि ये identification and classification based questions आपके लिए यहाँ पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग को स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन ऑनवर्ड। तो जैसे नाइन्थ क्वेश्चन है, इसमें आपको बोला जा रहा है नेम एनी लीफी वेजिटेबल। अब लीफी वैल्यू जिसमें पत्ते वगैरह होते हैं, ऐसे जो वेजिटेबल होते हैं उसका नाम लिखना है। तो आप लोगों ने पालक वगैरह जरूर खाया होगा, ठीक है, तो आप पालक लिख सकते हो। और ऐसे बहुत सारे जो साग वगैरह हम लोग खाते हैं, किसी भी साग का नाम आप लिख दो, सरसों हो गया, मेथी हो गया, बथुआ हो गया, ठीक है, तो इन सब में से किसी का भी नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो अपने आंसर में। और टेंथ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है नेम वन हार्मलेस एनिमल, जो हमें हार्म कर सकते हैं, हमें नुकसान कर सकते हैं, जैसे टाइगर है भी, वो हमें मार देंगे, हमें मार के खा भी जाएंगे, तो इन वाइल्ड एनिमल जो होते हैं उनके नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। और इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है name one means of communication. Communication के लिए जो भी मटेरियल यूज़ करते हो, कोई भी चीज़ें उनके बारे में बता सकते हो। जैसे आप मोबाइल यूज़ करते हो, आजकल तो बहुत कॉमन है ये मोबाइल यूज़ करना, ठीक है, तो मोबाइल क्या है, एक कम्युनिकेशन का मीडियम है जिसे हम यूज़ करते हैं, तो आप इसके आंसर में लिख सकते हो।
उसके बाद नेक्स्ट है question number twelfth. Twelfth question में आपको बोला जा रहा है name an item that me made from clay. Clay के थ्रू जो भी चीज़ बनाई जाती है उसका नाम लिखना है। तो आपके घर में फ्लावर पोट वगैरह होगा, तो जो पोट होता है मिट्टी से बनता है, क्ले से बनता है, तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हो इसका आंसर। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और थर्टीन क्वेश्चन में आपको जो बोला जा रहा है पहले उसे पढ़ लेते हैं कि write the names of our food item that you get from animals. Animal से जो भी चीज़ें मिलती हैं उनके नाम आपको लिखने हैं, ठीक है, जो भी जो फूड आइटम खासतौर पे, तो जो, जो देखिए एनिमल से हमें मीट वगैरह मिलता है तो आप अपने आंसर में यहाँ मीट लिख सकते हो। एनिमल से और भी फूड आइटम हमें मिल्क वगैरह भी मिलता है, ठीक है, तो ये भी लिख सकते हो। तो यानी कि वो सारी चीज़ें लिखोगे जो आपको एनिमल से मिलता है, ठीक है, वो फूड आइटम आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है फोर्टीन क्वेश्चन। फोर्टीन क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट थर्टीन क्वेश्चन जैसा ही है, बट एक बार इसे पढ़ लेते हैं। Write the names of any four dairy product. Dairy product यानी जो मिल्क वगैरह से जो चीज़ें बनी होती हैं उसके नाम लिखने हैं। तो एक तो मिल्क से तो मिल्क ही आप लिख सकते हो, मिल्क के अलावा कर्ड जो होता है ये भी है। आप स्वीट्स वगैरह भी खाते हो तो उसमें भी जो मिल्क का मटेरियल यूज़ होता है वो लिख सकते हो। आइसक्रीम वगैरह में भी हम लोग दूध वगैरह या फिर दूध की चीज़ें यूज़ करते हैं वो लिख सकते हो। पनीर वगैरह आपके घर में बनता होगा तो वो भी क्या है, डेयरी प्रोडक्ट है। तो जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं वो आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टीन क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि classify the given statements as true और फॉल्स। अब ये स्टेटमेंट आपको गिवन है, फर्स्ट ए सेकंड बी। तो जैसा जैसा आपको ये देखने को मिल रहा है, इन स्टेटमेंट को आपको रीड करना है। अगर आपको करेक्ट लग रहा है तो आप ट्रू लिख दोगे, अगर आपको फॉल्स लिख रहा है यानी रॉन्ग लग रहा है तो आप फॉल्स लिख लोगे। तो जैसे फर्स्ट स्टेटमेंट है M S Dhoni is a player of badminton. Badminton के प्लेयर थोड़ी है, ये तो क्रिकेट के प्लेयर है, तो ये स्टेटमेंट आपको रॉन्ग दे रखा है, तो आप अपने आंसर में फॉल्स लिख देंगे। सेकंड बी स्टेटमेंट देखो, old people have the problem of joint pain. जो बूढ़े लोग होते हैं, ओल्ड पीपल होते हैं यानी सीनियर सिटीजन होते हैं, उनके जॉइंट में पेन रहता है। हाँ भाई अक्सर रहता है, इसलिए वो ज़्यादा वॉक वगैरह नहीं कर पाते हैं, बहुत सारी एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, यानी ये ट्रू लिख सकते हो यहाँ पे। फॉल्स के लिए करेक्ट, ये क्रॉस साइन भी कई बार यूज़ करने के लिए आपके एग्जाम में आ जाएगा, और कई बार ट्रू के लिए राइट साइन भी यूज़ करने के लिए आ जाएगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ट्रू फॉल्स की जगह राइट रॉन्ग लिखने भी आ जाए तब भी आप इसे कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए सिक्सटीन क्वेश्चन, और सिक्सटीन क्वेश्चन को भी एक बार पढ़ लेते हैं, जिसमें आपको बोला जा रहा है name different parts of a plant that are eaten by us. Plants के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं जिसे हम लोग खाते हैं उसके बारे में आपको यहाँ लिखना है, जैसे रूट्स वगैरह, तो जो सलगम होता है, ठीक है, सलगम वगैरह हो गया, गाजर हो गया, मूली हो गया, ये सब क्या है, ऐसी चीज़ें हैं जिसे एक रूट है प्लांट्स के जिसे हम खा लेते हैं, तो वो आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हैं। लीफी वेजिटेबल्स जो भी हैं उनके नाम आप यहाँ लिख सकते हो, जैसे पालक वगैरह हो गया, ठीक है, ठीक है, वो सब आप यहाँ पे लिख सकते हो। और इसके अलावा जो बाकी जो चीज़ें हैं, जो साग वगैरह, उनके नाम लिख सकते हो। फ्लावर वगैरह, जैसे कॉलीफ्लावर यानी पत्ता गोभी वगैरह है, वो फूल होता है एक तरह से, लेकिन हम एज ए वेजिटेबल हम उसे ईट करते हैं, खा लेते हैं, वो भी लिख सकते हो। फ्रूट्स वगैरह के नेम भी आप यहाँ लिख सकते हो, बहुत सारे फ्रूट्स आप, आपके जो भी फेवरेट है आप किसी का भी नाम लिख सकते हो। सपोज एप्पल फेवरेट है तो एप्पल लिख लेना, या कुछ और है वो भी लिख सकते हो। जो प्लांट्स के जो बाकी पार्ट्स होते हैं जैसे स्टीम वगैरह भी हम यूज़ करते हैं, तो जो जो चीज़ें यूज़ करते हैं उनके नाम आपको यहाँ लिखना है और इस पूरे क्वेश्चन नंबर 16 को आपको कंप्लीट कर लेना है। आप चाहो तो मोर देन वन आंसर भी लिख सकते हो, एक से ज़्यादा भी आप अपने आंसर में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, 16 क्वेश्चन कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट है आपके लिए ये 17 क्वेश्चन। 17 क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि who delivers the letter to our, uh, uh, to your house. अब देखो ये जो क्वेश्चन है आपके लिए बेसिकली ये थर्ड कॉम्पिटेंसी यहाँ से आपकी स्टार्ट हो रही है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स की, और इसमें जैसे आपसे पूछा जा रहा है कि आपके घर में जो लेटर वगैरह है ये डिलीवर कौन करता है, उस पर्सन का नेम आपको यहाँ मेंशन करना है। तो पोस्ट वगैरह डिलीवर करने वाले कौन होते हैं, पोस्टमैन होते हैं, तो आप यहाँ पे अपने उनका नाम लिख सकते हैं पोस्टमैन, ठीक है। 18 क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि state one quality, quality, quality you learn from game. अब गेम से आप लोग क्या कर सकते हो, टीम स्पिरिट सी-, सीखते हो वो बता सकते हो, फ्रेंडशिप की स्किल सीखते हो वो भी बता सकते हो, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें आप गेम खेलने के बाद यानी स्पोर्ट्स से जो सीखते हो वो चीज़ें आप बता सकते हो, ठीक है। लीडरशिप स्किल्स भी आप लोग किससे सीखते हो, आप गेम्स में सीखते हो। जब आप कैप्टन बनते हो तो आपके अंदर क्या करते हो, लीडरशिप स्किल्स डेवलप होती है। तो जो भी स्किल्स या क्वालिटी आप सीखते हो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद 19 क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है नेम एन इंडियन एथलीट। कोई भी एथलीट जो हमारी कंट्री से रिप्रेजेंट करते हैं हमारी कंट्री को, उनका नाम लिख सकते हो। जैसे आजकल नीरज चोपड़ा जो है उन्होंने वो, अ, क्या नाम है, जेवलिन थ्रो जो है उसके अंदर उन्होंने क्या किया है, अ, कि भी, अ, जो ओलंपिक मेडल जीता हुआ है, गोल्ड मेडल जीता हुआ है, तो वो आप उनका नाम भी लिख सकते हो। या फिर आपका कोई फेवरेट प्लेयर है तो आप उनका नाम भी लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ट्वेंटी क्वेश्चन, जिसके अंदर आपको एक गेम का जो है आउटलाइन ड्रॉ करने के लिए आपको बोला जा रहा है। आप लोगों ने हॉपस्कॉच जो गेम खेला हुआ है उसकी ड्राइंग करके उसका आउटलाइन ड्रॉ करके आप यहाँ पे दिखा सकते हो। जरूर आप लोग खेलते हो, स्कूल में भी खेलते हो और घर में तो खेलते ही होगे ऐसा मुझे लगता है। तो उस गेम का आउटलाइन यहाँ पे आप ड्रॉ करके दिखा सकते हो अपने आंसर में। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए question number twenty one. Twenty one question जो है इसमें आपको बोला जा रहा है what is the full form of PIN. PIN means होता है पी आई और एन। अगर इसे हम अलग अलग ब्रेक करें तो पिन मीन्स क्या हो जाता है, यहाँ पर पर्सनल होता है, ठीक है, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है या फिर पर्सन आइडेंटिफिकेशन नंबर भी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म आपको यहाँ पे लिख देनी है अपने आंसर में। उसके बाद नेक्स्ट है आपके ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला जा रहा है जो कच्चा हाउस होता है इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, what is the कच्चा हाउस मेड ऑफ, किस चीज से बनता है, तो मड यानी मिट्टी वगैरह यूज होता है, वाटर वगैरह इसमें यूज करते हैं, और जो ड्राई ग्रास होता है, ठीक है, ग्रास वगैरह इसे भी यूज किया जाता है। तो ये सारे मटीरियल आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड, और ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि how you, how can you help old people. जो ओल्ड पीपल होते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं, उनकी हेल्प आप लोग कैसे करोगे, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो उन्हें जैसे अगर उन्हें दिखता नहीं है और उन्हें न्यूज़पेपर पढ़ने का मन कर रहा है, न्यूज़पेपर में जानने का मन कर रहा है, तो आप उनके लिए क्या कर सकते हो, जो न्यूज़पेपर है उन्हें रीड करके, उन्हें न्यूज़ प्रोवाइड करके, न्यूज़पेपर रीडिंग करके उनकी हेल्प आप कर सकते हो। देखो एक तो तरीका ये है, कोई भी सामान वो ला नहीं सकते हैं तो उन्हें ला के दे सकते हो। तो जिस तरह से आप उनकी हेल्प करोगे वो आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए question number twenty fourth. Twenty fourth question में आपको ये पिक्चर शो किया जा रहा है जो कि पोस्ट कार्ड का पिक्चर है, ठीक है, जहाँ पे आप स्टिकर वगैरह यहाँ पेस्ट करते हो, यानी डाक टिकट यहाँ चिपकाते हो, और यहाँ पे जिससे भी आप लेटर लिख रहे हो तो उसका एड्रेस यहाँ पे आपको लिखना होता है। और यहाँ पे आप लोग क्या करते हो, फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है कि जैसे आप लेटर पोस्ट कर रहे हो तो आप अपना नाम और एड्रेस यहाँ लिख सकते हो, ठीक है, और जिसको आप सेंड कर रहे हो, जिस अपने फ्रेंड को सेंड कर रहे हो, तो उनका एड्रेस आप यहाँ पे लिखते हो। इस बेसिस पे आपके लिए क्वेश्चन है। जैसे यहाँ बोला जा रहा है write the address of your friend and your name in given post card. सबसे पहले आप अपना यहाँ नाम लिखोगे, तो जैसे मेरा नाम कृष्णा है तो मैं अपना नाम यहाँ पे लिख देता हूँ। भाई आप लोग मेरा नाम मत लिखना, आप लोग अपना नाम लिखना, ठीक है। और जो भी आपका फ्रेंड है उसका एड्रेस लिख दोगे यहाँ पे, ठीक है। अपने किसी भी दोस्त का एड्रेस पूछो और यहाँ लिख दो। जैसे हाउस नंबर क्या है उसका, मान लेते हैं one two three house number है। स्ट्रीट नंबर क्या है उसका, तो पूछ लेना भाई उसका स्ट्रीट नंबर क्या है, तो मान लेते हैं टेन है तो टेन लिख दिया। जिस जगह पे रहता है उस प्लेस का नाम लिख देना, ठीक है। उसके बाद जिस सिटी में रहता है उस सिटी का नाम लिख देना। सिटी के अलावा जो स्टेट है उस स्टेट का नाम लिख देना, ठीक है। और उसके बाद जो पिन कोड होता है, ठीक है, तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो इस तरह से आपने क्या करना है, पूरा एड्रेस उसका लिख दोगे तो आपको ये मार्क्स मिल जाएंगे। फाइनली हम लोग आ गए हैं अपने इस क्वेश्चन पेपर के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। तो जिसमें आपको बोला जा रहा है we keep some pet animals at home, we look after them too. In the table below are the names of such animals, complete the table. अब देखो फर्स्ट कॉलम है, इसमें एनिमल्स जो है उनके नेम कुछ लिखे हुए हैं और कहीं कहीं ब्लैंक स्पेस है, तो जहाँ पे ब्लैंक स्पेस है वह एनिमल्स के नेम आपको लिखने हैं। अच्छा, उसके बाद सेकंड कॉलम में आपको बोला जा रहा है कि why do we keep them, हम उसे अपने पास एज ए पेट क्यों रखते हैं, उसके पीछे का रीजन भी आपको मेंशन करना है। जैसे ब्लैंक स्पेस है यहाँ पे आप लिखोगे, और किसी किसी में आपको लिखा हुआ दे रखा है तो उसके बेसिस पे आप एनिमल के नेम लिख सकते हो। जैसे फर्स्ट वाले में बात करें एनिमल के नेम मिस, मिसिंग है, लेकिन यहाँ मेंशन किया गया है to take care of the house, तो टेक केयर वाला काम कौन करता है, डॉग करता है, डॉग का नाम आप यहाँ लिख सकते हो। सेकंड में आपको बोला काउ, काउ क्या करता है, टू प्रोवाइड अस मिल्क, ठीक है, टू टू गेट मिल्क, हम लोग उसे क्यों रखते हैं अपने पास, टू गेट मिल्क, ठीक है, वो हमें दूध वगैरह प्रोवाइड करती है गाय वगैरह, इसलिए हम उसे अपने घर में रखते हैं। तो उसका नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो, उसे रीजन लिख सकते हो हम लोग क्यों रखते हैं। नेक्स्ट आपको पूछा जा रहा है it pull the cart. अब देखो जो बुल, जो बुल होते हैं, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, जो हमारी जो गाड़ी होती है बुल कार्ट, ठीक है, उसे खींचने का काम करते हैं, तो उस एनिमल का नाम आप यहाँ लिख सकते हो। तो उसके बाद नेक्स्ट है ऑक्स। ऑक्स का यूज यूजली हम लोग क्या करते हैं, जो फार्मर वगैरह होता है फील्ड में हेल्प लेने के लिए करते हैं, खेती वगैरह करने के लिए यूज करते हैं। तो टू टेक हेल्प आप लिख सकते हैं, to take help, to take help for farming, ठीक है, जो फार्मिंग एक्टिविटी होती है, खेती वगैरह होती है, उसमें हम लोग क्या करते हैं, इसकी हेल्प लेते हैं। तो आप लिख सकते हो ऑक्स का यूज हम यहाँ करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपके लिए हैन है। हैन का यूज़ किस लिए करते हैं हम, या फिर अपने घर में क्यों रखते हैं उसे, पेट बना के, तो एग वगैरह लेने के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हैं टू गेट एग्स, ठीक है, कि हमें अंडे वगैरह चाहिए होता है तो हम लोग किसी मुर्गा मुर्गी अपने घर में रख लेते हैं और फिर उन्हें पालते हैं, तो उनसे हमें अंडे वगैरह मिलते हैं। कुछ लोग चिकन खा, खाते हैं, नॉन वेज भी खाते हैं, तो इसलिए भी उन्हें अपने घर में रखते हैं, तो वो भी आप अपने आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हो कि जो आपका ईवीएस का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो घर में बैठ के, ताकि पीटी सेकंड जो एग्जाम है आपका अच्छे से हो सके, ठीक है। तो आप वीडियो लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ सकूँ। ये रिक्वेस्ट करता हूँ भाई, लाइक जरूर किया करो ताकि मुझे अच्छा लगे और ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए टाइम टू टाइम लेकर आ सकूँ। Friends at the rate preparation channel को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सकें। इसके अलावा एक रिक्वेस्ट और है कि भाई मेरा जो Second Channel है मेरे नाम से है मिस्टर Krishna Shah, इसे भी Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि यहाँ वाली भी वीडियो आपके पास एज ए नोटिफिकेशन रिसीव हो सके, ठीक है। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी अब तक तो आपको पता लगी गई होगी, at the rate mister Krishna Shah है, ठीक है, जहां आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो और अपने सारे डाउट्स मुझसे पूछ सकते हो। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट हो तो आप लोग मुझे ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम के ऊपर, उस ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप लोग मुझसे WhatsApp पे कनेक्ट होना चाहते हो, उसका लिंक भी नीचे ग्रुप में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में जरूर चेक कर लेना। अच्छा, इसके अलावा एक बात और कहूँगा कि PT 2 सेकंड का जो क्वेश्चन पेपर का एक प्लेलिस्ट भी क्रिएट करके रखा हुआ है मैंने, जहां एक जगह आपको सारी वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, उसे भी जरूर चेक करना ताकि सारी वीडियो देख के अच्छे से आप एग्जाम की PREPARATION कर सकें। इस वीडियो में इतना ही है। Thanks For Watching, bye bye.